आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए अपने पास क्या प्रश्न है। एक धात्विक गोले को पिघलाकर शंक्वाकार गोलियों में ढाला जाता है। यदि प्रत्येक गोली की त्रिज्या उसकी ऊंचाई के दोगुने हो तथा यानी कि दोगुनी हो तथा गोली की त्रिज्या धात्विक गोले की त्रिज्या से आधी हो तो गोलियों की संख्या क्या होगी? देखिए, एक बात तो आपको याद रखना है कि जब भी एक चीज को पिघलाकर कोई दूसरा चीज बनाया जाए तो दोनों बार आयतन समान रहता है, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि पहला क्या था, गोला था यहाँ पर, और जो दूसरी बार बनाया जा रहा है वो शंक्वाकार गोलियाँ हैं, यानी कि मैं शंकु केवल लिख देता हूं। अब ये कह रहा है कि यदि गोली की त्रिज्या यानी कि जो गोली बनाई जाती है, शंकु टाइप की गोली बनाई जा रही है शंक्वाकार, तो जो गोली की त्रिज्या होगी, गोली की त्रिज्या उसकी ऊंचाई की दोगुनी होगी, यानी कि जो गोले का ऊंचाई, अच्छा गोली की त्रिज्या ऊंचाई की दोगुनी होगी, चलो ये भी मान लिया, ठीक है, यानी कि गोली की ऊंचाई जितनी भी होगी त्रिज्या उसकी दोगुनी होगी, और गोली की त्रिज्या धात्विक गोले की त्रिज्या से आधी होगी, यानी गोला का जितना त्रिज्या है उसका आधा होगा इसकी त्रिज्या। तो मैं यहां पर लिख देता हूं, सबसे पहले देखो शंकु में बात करते हैं कि शंकु की जो ऊंचाई है, ध्यान देना, शंकु की ऊंचाई, सवाल में कह रहा था कि गोली की जो त्रिज्या है वो ऊंचाई की दोगुनी होगी, तो ऊंचाई को यदि मैं h मान लूं तो त्रिज्या कितनी होगी इसकी? प्रश्न में दिया था कि त्रिज्या ऊंचाई की दोगुनी होगी यहाँ पर, तो ऊंचाई h है तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, 2h। अब एक और बात कह रहा है कि गोली की त्रिज्या धात्विक गोले की त्रिज्या से आधी है, यानी गोला का जितना भी त्रिज्या है इसका आधा है शंकु का त्रिज्या। तो देखो गोले की अगर त्रिज्या की हम बात करें तो हम ये कहेंगे कि गोले की त्रिज्या तो जो होगा वो शंकु का दोगुना होगा। देखो शंकु वाला गोला से आधा है, यानी कि गोला वाला शंकु का दो गुना होगा, तो शंकु का त्रिज्या अगर दो एच है तो गोला का त्रिज्या क्या होगा, दो एच का डबल, यानी कि ये कितना हो जाएगा, चार एच। सब चीज क्लियर है। अब हमें बस आयतन बराबर करना है, क्योंकि गोला को पिघलाकर शंक्वाकार गोली बना रहे हैं तो आयतन बराबर होना चाहिए। देखो यदि मैं गोलियों की संख्या को बोलूं कि गोलियों की संख्या बराबर n है, तो आप बोलेंगे कि n गोलियों का जो आयतन होगा वो गोले के आयतन के बराबर होगा। देखो n गोलियों का आयतन, n गोली का जो आयतन आएगा ये किसके बराबर होगा, गोले के आयतन के बराबर होगा, गोले का आयतन। अब बात समझिए n गोली का आयतन क्या होगा, n गुना में एक गोली का आयतन, और गोली कैसी है, शंकु के टाइप की, तो शंकु का आयतन क्या होता है एक बटा तीन और गुना में पाई आर स्क्वायर एच। तो आर का मतलब हम लिखेंगे त्रिज्या कितना है टू एच, तो टू एच का स्क्वायर और इंटू का ऊंचाई कितना है हमारे पास एच, और बराबर गोले का आयतन कितना होता है चार बटा तीन और पाई आर क्यूब. तो पाई आर यानी कि गोले का त्रिज्या कितना है, तो आप बोलेंगे गोले का त्रिज्या है चार एच, तो ये त्रिज्या कितना हो जाएगा? चार एच का क्यूब। तो चार एच को मैं तीन बार लिख देता हूँ, क्यूब का मतलब कि तीन बार आप लिख लो, वो क्यूब होता है। अब जो कट रहा है काट लो आप। देखो नीचे तीन इसमें भी है, इसमें भी है, ये पाई यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, सॉरी यहाँ पर पाई नहीं है, पाई यहाँ पर है। और बाकी बात करें यदि h की, तो देखो इधर कितना बच गया हमारे पास n, और दो h का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर तो चार, और h का स्क्वायर कितना हो जाएगा एच स्क्वायर, और ये एक h और भी है, और दाहिने साइड में कितना आ जाएगा चार, और गुना में देखो ये चार चौका सोलह चौका चौसठ, और h तीन बार है ना तो h का क्यूब एक ही बार मैं लिख देता हूं चौसठ और h का क्यूब, ठीक है। अब बात समझिए, आप कहेंगे कि दोनों साइड में देखो इस इस चार से तो ये चार कट गया, और एच स्क्वायर और एच मिलके एच क्यूब होगा, तो एच क्यू से एच क्यू कट गया, तो एन का मान कितना आ गया हमारे पास चौसठ, यानी कि कितनी गोलियां बनाई जा सकती हैं, चौसठ गोलियां। तो चौथा विकल्प बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।